हेलो दोस्तों, मैं हूं सादिक। आज की वीडियो में हम बताएंगे कि yamaha fz bike या FZ16 या फिर fazer या फिर R15 timing को किस तरह से मिलाएं। तो चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले मैग्नेट आपको टी पर ला देना है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैग्नेट हमारा टी पर है। टी का जो निशान है, जैसे कि वीडियो में आप देख रहे हैं, तो उसी तरीक़ा से मैग्नेट को आपको सबसे पहले टी पर लाना है। उनके बाद ऊपर आ जाइए। ये वाला जो धारी देख रहे हैं, ये वाला, ये जो आप देख रहे हैं धारी सीध एक यहाँ और एक धारी यहाँ पर भी है। तो ये धारी और ये धारी आपस में एकदम मिला हुआ होना चाहिए, जैसा कि मेरा मिला हुआ है आपस में। आपको टी पर मिलाने के बाद ये खुलता है। ये वाला स्पॉकेट आप यहाँ से आराम से डाल सकते हैं और ये धारी ये धारी आपको मिलाना है। देखिए ये मिल गया। मिलाने के बाद, ये दोनों धारी मिलाने के बाद आपको फिर स्पॉकेट उतार देना है। उतारना इसलिए है कि एक पिन है, ये वाला जो है पिन, इस पिन को आपको लगाना है, तभी लगेगा। अगर लगा के पिन लगाइएगा तो नहीं लगता है। तो सबसे पहले इस पिन को आपको डालना है अंदर और आपको इसमें फंसा देना है। और ये जो केम जो देख रहे हैं कि ये वाला अंदर वाला ढीला में आपको बैठाना है, टाइट में आपको नहीं बैठाना है। देखिए ये हमारा बैठ गया। तो ये धारी धारी भी देखिए, ये दोनों बिंदा में भी बैठ गया, बिंदा बिंदा में घुस गया। ये धारी और ये धारी सीध में रहना चाहिए। और इसको बैठाने के लिए इस पॉकेट को पहले उतारना पड़ता है, तब लगा के तब फिर इस पॉकेट को आपको बैठाना है। और ये चेक कैसे करना है, तो इसको दबाने के बाद ये काम करना चाहिए। देख रहे हैं, अप डाउन होना चाहिए। देख रहे हैं, ये स्प्रिंग ढीला के वजह से थोड़ा सा नहीं काम कर रहा है, ठीक है, लेकिन ये फटाफट काम करना चाहिए। पुराना हो जाने के बाद स्प्रिंग थोड़ा कमज़ोर हो जाता है। तो ये हमारा काम कर रहा है, ये अभी चलेगा हमारा। इसी तरीक़ा से काम करना चाहिए। दोनों बिंदा को बिंदा में मिला देना है और ये धारी को इस धारी में मिला देना है। उसके बाद आपको बोल्ट टाइट कर देना है। बोल्ट टाइट करने के बाद तब आपको टैफिड मिलाना है। टैफिड मिलाने के बाद उन सब सॉरी, हम एक चीज़ गलती कर रहे हैं कि ये जो है बोल्ट फंसाना है, टाइट नहीं करना है। टाइट कब करना है, ये जो एडजस्टर हम नया लगाएं, पहले इस पत्ती को आपको निकाल देना है। इस पत्ती को आपको निकाल देना है तो चैन हमारा टाइट हो जाएगा। उसके बाद इस बोल्ट को आपको टाइट करना है। सिर्फ पहले क्या करना है, बोल्ट को फंसा देना है, पूरा हाथ से टाइट दे देना है। जब रेंच लगा के टाइट दीजिएगा तो सबसे पहले इसको हटाना है, उसके बाद रेंच लगा करके मैग्नेट पकड़ के फुल टाइट देना है। उसके बाद टैफेड मिलाना है आपको आखिरी में। तो ये हमारा वीडियो कैसा लगा, अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल को सपोर्ट करें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।